मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल SUJAYFANTASY में आपका स्वागत है। आज हम लोग बात करने वाले हैं ICC T20 2024 sub regional qualifier B के मुकाबले, जो कि तंजानिया और नाइजीरिया के बीच में खेला जाना है। इंपॉर्टेंट मुकाबला है। एक एक प्लेयर के हम लोग डिटेल से स्टैट्स चेक करेंगे, देखेंगे किसको हम लोग अपने टीम में लेकर के जा पा रहे हैं, किसको ड्रॉप कर पा रहे हैं। ठीक है, पूरे वीडियो को मैं यहाँ पर आपको ढंग से बताने वाला हूँ, एक एक प्लेयर के बारे में डिटेल से समझते चलना, और जो भी मैं बता रहा हूँ इन्वेस्टमेंट प्लान सारा कुछ मैं आपको यहाँ पे डिटेल से बताता चल रहा हूँ दोस्तों। ठीक है, उसके बाद जो दूसरा वीडियो हमारे आने वाला है ये, और सुबह से ये हमारा ये सातवां वीडियो होने वाला है। तो बहुत सारे मैचें हम लोग कवर करते हैं रोज़, छः सात मैचें तो रोज़ाना आता है। ठीक है, तो telegram से अगर अभी तक नहीं ज्वाइन हुए हो तो इस वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, जल्दी से जाओ, because team वगैरह आपको वहीं पर मिलेगा। ठीक है, कुछ नहीं करना है, इस वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है telegram का, उस पर क्लिक करो, डायरेक्टली हमारे telegram channel पर आ जाओगे। अब चलो डिस्कस करते हैं कि इनके टीम से कौन कौन से प्लेयर को लेकर के जा सकते हो। तंजानिया और नाइजीरिया में से जो भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं वो सारा कुछ हम लोग डिस्कस करते हैं, फिर आकर के ड्रीम पे टीम वगैरह क्रिएट करेंगे। तो गाइज हम लोग पहले नाइजीरिया के हर प्लेयर का स्टैट्स चेक करेंगे, देखेंगे इनके तरफ से कौन कौन से ऐसे प्लेयर है जिनको आप अपने टीम में लेकर के जा सकते हो और किसको किसको अपने टीम में रोटेट करके चलना है। तो चलो वीडियो को स्टार्ट करते हैं और यहाँ से देख देख के चलते हैं। नाइजीरिया की तरफ से देखोगे तो यहाँ पे सुलेमान रुनसबे इकतीस रन बना रहे हैं, छिहत्तर रन अस्मित श्रेष्ठा बना रहे हैं जो कि विकेट कीपिंग सेक्शन से आपको दिखेगा। सेसान एडर्जी चौदह रन बनाते हुए दिख रहा है, आठ रन यहाँ पे चिमेजी ऑनवोजुलिके आपको बनाता हुआ दिख रहा है, तिरपन रन इसाक ओकाइपे बनाता हुआ दिख रहा है और बाकी सबका सिंगल डिजिट में स्कोर है। तो यहाँ से जो आपको परफॉर्मेंस करता हुआ दिख रहा है ना, वो है इसाक ओकाइपे, यहाँ पर अस्मित श्रेष्ठा और यहाँ पे सुलेमान रुनसबे। ठीक है, हालांकि ये नाइजीरिया की टीम जीत गई है यहाँ पे मैच। और बॉलिंग सेक्शन पे देखोगे विकेट निकालते हुए तो पीटर अहो चार ओवर में तेरह रन देकर के एक विकेट है, प्रॉस्पर उसैनी को चार ओवर में सत्रह रन करके दो विकेट है, चिमेली उडेटके को यहाँ पर विकेट कुछ खास नहीं है, इसाक ओकाइपे का देखोगे तो चार ओवर में पंद्रह रन करके दो विकेट है। उसके बाद देखोगे तो रिडवान अब्दुल करीम है, तीन ओवर में आठ रन करके तीन विकेट है। तो हर मैच में करीब करीब आपको ये सारे जो बंदे हैं ना परफॉर्मेंस करके देंगे, रिडवान अब्दुल करीम, फिर यहाँ देखो इसाक ओकाइपे, प्रॉस्पर हुसैनी और यहाँ पर पीटर अहो। तो ये सारे जो बंदे हैं ना थोड़ा ध्यान रखना, आपको परफॉर्मेंस हमेशा करके देने वाले हैं। ये तो पहले मैचेस के बारे में मैंने डिस्कस करके आपको बताया। अभी देखते चलो, अभी हम लोग बहुत सारे मैचेस देखेंगे नाइजीरिया के, फिर उसके बाद फिर तंजानिया के जो टीम है उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो नाइजीरिया की तरफ से देखोगे तो इनके तरफ से फिर से जो रुनसवे हैं वो परफॉर्मेंस कर रहे हैं बाईस रन का ओपनिंग करते हुए, एडमोला ओनी कोई अड़तीस रन, चौदह रन यहाँ पर अस्मित श्रेष्ठा और एक रन यहाँ पर अखीर इसले को मिल रहा है। बॉलिंग डिपार्टमेंट में देखोगे तो यहाँ पर नाइजीरिया की टीम हालांकि जीत गई है। यहाँ पे देखोगे तो पीटर अहो को फिर से दो विकेट मिल रहा है, हुसैनी को एक विकेट मिल रहा है, तीन ओवर में पंद्रह रन करके एक विकेट है, तीन ओवर में चौदह रन करके एक विकेट इसाक ओकाइपे को है और तीन ओवर में नौ रन करके एक विकेट चिमेली उड़े के है। ठीक है, चार ओवर में छब्बीस रन करके एक विकेट है किसका, सिल्वेस्टर ओकाइपे का, जो कि इस टीम के कैप्टन है। और रिडवान अब्दुल करीम का देखोगे तो तीन ओवर में ग्यारह रन करके जीरो विकेट है। तो कुल मिलाकर के यहाँ से जो परफॉर्मेंस कर रहे हैं वो यहाँ पर सिल्वेस्टर और ओकाइपे, इसाक ओकाइपे, प्रोस्पर हुसैनी और पीटर ओहो, जो कि आपको हर मैच में परफॉर्मेंस करते हुए दिखेंगे। तो ये सारे प्लेयर पे आप फोकस करते चलना। नाइजीरिया की टीम हर मैचेस को विन करते आ रही है, ये भी थोड़ा ध्यान रखना। यहाँ देखो तो सुलेमान रोसोबे फ्लॉप है, सात रन यहाँ पर स्कोर कर रहे हैं। एडमोला उनको नहीं फ्लॉप है। यहाँ से अस्मी श्रेष्ठ आपको हर मैच में परफॉर्मेंस करते हुए दिख रहे हैं। बाकी यहाँ पे कोई खास किसी का रिकॉर्ड नहीं है। और बॉलिंग डिपार्टमेंट में देखोगे तो तीन विकेट यहाँ पर पीटर अहो को फिर से मिल रहा है, प्रोस्पर हुसैनी को फिर से दो विकेट मिल रहा है, चिमेजी उड उडेकवे को फिर से विकेट मिल रहा है भाई, और इसाक ओकाइपे को एक विकेट। हालांकि सिल्वेस्टर ओकाइपे और रिडवान अब्दुल करीम को यहाँ पर विकेट नहीं मिला है, लेकिन बाकी सारे बंदे को विकेट यहाँ पर मिल रखा है। और भी मैचें देखेंगे नाइजीरिया का, ताकि थोड़ा जल्दी जल्दी वीडियो को बढ़ाते चलेंगे ताकि आपको सारे प्लेयर के बारे में मैं डिटेल से बताता चलूँ। अस्मी श्रेष्ठा यहाँ पे छिहत्तर, फिर इकतीस, तिरपन इसाक ओकाइपे, और बाकी सारे बॉलिंग डिपार्टमेंट में देखोगे तो सारे बंदे का वही रिकॉर्ड है। दो विकेट प्रॉस्पर हुसैनी, दो विकेट यहाँ पे ओसाक ओकाइपे, तीन विकेट रियान अब्दुल करीम और पीटर हो को एक विकेट। तो कुल मिलाकर बात यह है दोस्तों कि यही सारे जो बंदे हैं आपको परफॉर्मेंस करके देने वाले हैं, ठीक है। आप इन्हीं में से किसी न किसी को रोटेट करके चलो और आपको वो परफॉर्मेंस करके देगा। एक बार कैमरून और नाइजीरिया के बीच में देखोगे स्टैट्स, नाइजीरिया की टीम यहाँ पे दोनों ओपनर ही मिलकर बना दिए हैं अच्छे खासे स्कोर। और यहाँ पे देखोगे ना तो परफॉर्मेंस तीन विकेट मिला है किसको, इसाक ओकाइपे को, और पाँच विकेट मिला है किसको, सिल्वेस्टर ओकाइपे को। तो ये थोड़ा ध्यान रखना आप, ठीक है। जब जब तक आप ये समझोगे नहीं ना तब तक आपको प्लेयर के डिटेल्स समझ में नहीं आएंगे। नाइजीरिया की तरफ से ये देखोगे तो तीस रन यहाँ पर रोन सुबह बनाते हुए दिख रहे हैं, और विकेट में देखोगे ना तो तीन विकेट यहाँ पर रिडवान अब्दुल करीम, दो विकेट सिल्वेस्टर ओकाइपे, एक विकेट ओयो अहमद और पीटर हो को एक विकेट मिल रहा है। तो ये सारा कहानी आपको देखने को मिलने वाला है। अब हम लोग चलो जल्दी जल्दी डिस्कस करते हैं, जो कि मैंने नाइजीरिया के बारे में डिस्कस कर दिया। अब हम लोग तंजानिया का प्लेयर का स्टैट देखते चलते हैं। इससे पहले अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, जो कि बिल्कुल आ रही होगी, और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया हो तो वीडियो को लाइक कर दो यार जल्दी से, ठीक है। और चैनल पे नहीं जुड़े हो तो चैनल पे जाकर के ज्वाइन हो जाना telegram से, जो कि इस वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। और सब्सक्राइब नहीं किया हो हमारे चैनल को तो जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लो। रोज़ाना इसी तरह के वीडियो आपको हमारे चैनल पर देखने को मिलेंगे। सात आठ वीडियो मैं रोज़ देता हूँ और सारे के सारे इंपॉर्टेंट मैचेज हम लोग कवर करते हैं, एड़ा गैड़ा मैचेज हम लोग कुछ भी नहीं खेलते हैं, ठीक है। अब चलो डिस्कस करते हैं। यहाँ से देखोगे तो अभी पाटवा कैप्टन है, तैंतीस रन यहाँ पर इवान सेलेमैनी आपको बनाते हुए दिख रहे हैं। और बॉलिंग डिपार्टमेंट में देखोगे तो एक विकेट यहाँ पर एली मपे के कीमोटे, दो विकेट यहाँ पे कासिम नसूरो मूसा, तीन विकेट यालिंडे नकन्या, एक विकेट यहाँ पे संजय कुमार ठाकुर और दो विकेट यहाँ पे जॉनसन न्याम्बो आपके लिए अच्छा खासा परफॉर्मेंस करता हुआ दिख रहा है। तो यहाँ देखोगे तो यालिंडे नकन्या आपको इंपॉर्टेंट प्लेयर साबित हो सकते हैं, जो कि आपको अपनी टीम में लेकर के जाना ही जाना है। दो विकेट यहाँ पर आपको मिलता हुआ दिख रहा है आ, कासिम नसूरो मूसा को, और एक विकेट मिल रहा है एली मपेका कीमेटो को। तो ये थोड़ा ध्यान रखना आपको हर मैच में परफॉर्मेंस कौन करके दे रहा है। और तंजानिया का टीम यहाँ पर मैच को भी विन कर गई है। और भी मैचेज है तंजानिया के प्लेयर के स्टैट्स वगैरह अभी हम लोग देखते चलेंगे, अभी तो शुरुआत ही हुआ है भाई। अब यहाँ देखो अभी पाटवा फिर से स्कोर कर रहे हैं और यहाँ पर मैच को भी विन कर गई तंजानिया का टीम। बत्तीस रन यहाँ पे संजय कुमार ठाकुर और यहाँ पर बारह रन इवान सेलेमनी, बाकी यहाँ पे किसी का कुछ खास रिकॉर्ड नहीं है। आते हैं बॉलिंग डिपार्टमेंट में, देखते हैं किसको विकेट मिला है। अखिल अनिल को तीन विकेट, एक विकेट कासिम नसूर मूसा, एक विकेट यहाँ पे अभिक पाटवा और एक विकेट हर्षित चौहान को मिल रहा है। बाकी सारे बंदे को किसी को विकेट नहीं मिला, हालांकि नकन्या को भी एक आध विकेट मिल ही जाता है, तो ये थोड़ा ध्यान रखना। अभी हम लोग तंजानिया के प्लेयर का स्टैट्स देख रहे हैं और भी देखते हैं क्या क्या परफॉर्मेंस है तंजानिया के प्लेयर का। भाई अभी पाटवा उन्नीस रन, छब्बीस रन कसीम नसूर मूसा, बाकी यहाँ पे कोई खास प्लेयर आपको परफॉर्मेंस करता हुआ नहीं दिखेगा। किटुंदा को ट्राई कर सकते हो। बॉलिंग सेक्शन में देखो तो दो विकेट यहाँ पर नकन्या को मिल रहा है, फिर से संजय कुमार ठाकुर को एक विकेट मिल रहा है और बाकी सारे बंदे का कुछ खास रिकॉर्ड यहाँ पर नहीं है। तो मैंने जैसे जैसे आपको बताया दोस्तों, आप उसी उसी प्लेयर को रोटेट करो और आपको परफॉर्मेंस करके देगा आपको हर मैच में वही सारा बंदा, ठीक है। इनके अलावा कोई दूसरा कोई बंदा आपको परफॉर्मेंस नहीं करके देने वाला है। तो जो मैंने आपको बताया है डिटेल से, आप उसी पे काम करो और आप मैच को विन कर जाओगे। तो ठीक है दोस्तों, तो ये मैंने आपको सारे जो भी इंपॉर्टेंट प्लेयर थे मैंने डिस्कस करके बता दिया। सियारा लोनी का टीम के देखोगे तो इनके जब खिलाफ खिलाया था इनकी टीम, तो यहाँ पे राजीवन को छब्बीस रन मिला और तेरह रन यहाँ पर बनाते हुए दिखे अभिक पाटवा। अभिक पाटवा आपको हर मैच में दिख रहा है विकेट निकालते हुए। हर्षित चौहान को चार विकेट, चार विकेट नकन्या को और एक विकेट यहाँ पर मिला है दोस्तों एली मापेका कीमोटे को। तो दोस्तों ये तो बात हो गई दोनों टीमों के इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्लेयर के स्टैट्स। अब आ जाते हैं हम लोग जल्दी से डुलन टीम के ऊपर, देखते हैं किसको अपनी टीम में लेकर के जा सकते हैं, किसको ड्रॉप कर सकते हैं। तो चलो डिस्कस करते हैं, एक एक प्लेयर के बारे में डिटेल से बात करते हैं। यहाँ से देखोगे ना तो अस्मित श्रेष्ठा सबसे इंपॉर्टेंट पिक है मेरे लिए विकेट कीपिंग सेक्शन से। मैं फिर से बोलूँगा दोस्तों, अगर अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया हो, सब्सक्राइब नहीं किया हो तो यार किस बात की देरी कर रहे हो, सब्सक्राइब करो यार, ठीक है। रोज़ाना मैं वीडियो दे रहा हूँ, इतनी सारी मेहनत लगती है, इतने सारे स्टैट्स लिखना, बोलना, सात आठ वीडियो रिकॉर्ड करना, टीम देना, बहुत ज़्यादा मेहनत लगती है और आप हो के सब्सक्राइब नहीं करते हो। सब्सक्राइब कर लो, लाइक कर लो, क्या जाता है यार, कमेंट भी अच्छा खासा कर सकते हो, चाहते हो तो कर देना। अब यहाँ पे देखो अमाल पुलकियानी राजीवन, चाहते हो ट्राई करना तो करना, वरना मैं अभी के लिए नहीं ज़्यादा इनके ऊपर प्रीफर करने वाला हूँ। बैटिंग सेक्शन पे आते हैं तो यहाँ से अखिल अनिल को लेकर के जाओ, सुलेमानी को लेकर के जाओ, अभिजीत पटवा तो मेरी टीम में हंड्रेड परसेंट रहेंगे और उन सभी को मैं लेकर के जाने वाला हूँ। तो मैं यहाँ से अभी के लिए अखिल अनिल को ड्रॉप करता हूँ। इस हिसाब से अभी के लिए तो ये हमारी एकदम इंपॉर्टेंट तीन प्लेयर हैं बैटिंग सेक्शन से, जिसको मैं लेकर के जाऊँगा ही जाऊँगा। ऑलराउंडर सेक्शन पे आते हैं तो एस ठाकुर आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक है, इसाक और पीटर हो, ये सारे जो बंदे हैं आपको, और कासिल नरसरो मूसा आप इनके टीम में होने चाहिए। ये सारे जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्लेयर है मैंने डिटेल से बता दिया, आपको इनमें से किसी को भी ड्रॉप नहीं करना है। बॉलिंग सेक्शन पे आते हैं तो नकन्या इंपॉर्टेंट पिक है, एस ओकाइपे इंपॉर्टेंट पिक है, अब्दुल करीम को लेकर के चलो। अभी के लिए ये टीम है, ठीक है, ये बिल्कुल भी हमारी फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम जो भी होगा वो आपको कहाँ मिलेगा, telegram पे। तो telegram से जुड़ना, जाकर के ज्वाइन हो जाना, इस वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में है। और बात रहा कैप्टन वाइस कैप्टन का, तो वो टॉस पे बहुत ज़्यादा डिपेंड करेगा कि मैं किसको कैप्टन वाइस कैप्टन करूँगा। देखो तंजानिया की टीम पहले बॉलिंग करेगी तो फिर उस हिसाब से हम लोग कैप्टन वाइस कैप्टन डिसाइड करेंगे। नाइजीरिया की टीम अगर पहले बॉलिंग करेगी तो उस हिसाब से फिर हम लोग कैप्टन वाइस कैप्टन डिसाइड करेंगे। तो जो भी होगा आपको telegram पर मैं बता दूंगा। जल्दी से करके telegram channel से ज्वाइन हो जाना। जल्दी मिलेंगे दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नया ट्रिक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, अपना ख्याल रखिए दोस्तों, जय हिंद।